तो दोस्तों फाइनली आज हमारे साथ है all new Mahindra Scorpio N और आज मैं आपके लिए all new Mahindra Scorpio N का फुल डिटेल्ड रिव्यू लेकर आया हूं। आज की वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे all new Mahindra Scorpio N में क्या फीचर्स आपको ऑफर किए जाते हैं, इंटीरियर लेआउट कैसा है, कैसे ये अपने कंपटीशन में सबसे ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन आपके लिए हो सकती है। अब अगर आप प्राइसिंग की बात करेंगे तो इसका जो Z2 variant है जिसकी एक्स शोरूम प्राइस है 11.99 लाख रुपीस, जो कि 12 लाख की रेंज में एक्स शोरूम कॉस्ट कर रहा है। और अगर आप इसके टॉप एंड वेरिएंट की बात करेंगे जो कि अभी आपके सामने है, जिसका नाम है Z8 luxury variant, इसकी एक्स शोरूम प्राइस मैनुअल में है 19.49 लाख रुपीस। यहाँ पर आपको पावरफुल 2.2 लीटर का डीजल इंजन, साथ ही 2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, दोनों का ऑप्शन दिया गया है। आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन, 6 स्पीड का टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक, सब कुछ ऑफर किया गया है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा बढ़िया चीज़ इसे बनाती है, इसमें आपको फोर बाई फोर का ऑप्शन, ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन, सब कुछ ऑफर किया गया है। सबसे पहले देखते हैं इस गाड़ी के डिज़ाइन को। तो गाड़ी का डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा बोल्ड और मस्कुलर दिया गया है। अगर आप देखेंगे ना, साइड प्रोफाइल से गाड़ी बहुत ज़्यादा बड़ी लगती है, काफ़ी चौड़ी अपील है इसकी फ्रंट से। अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा चौड़ाई है इसकी। अगर आप इसको फॉर्च्यूनर से कंपेयर करेंगे तो फॉर्च्यूनर से ये गाड़ी ज़्यादा ऊंची है, ज़्यादा चौड़ी आपको दिखेगी। इससे इसमें जो अंदर कैबिन स्पेस है बहुत बढ़िया मिलता है। तो सबसे पहले देखिए कैसा है गाड़ी का पूरा लेआउट। यहाँ पर आप देखेंगे जो आपको इसमें की फॉब है, ऐसा कुछ पहले की फॉब देखिए, इसमें लॉक अनलॉक और लॉन्ग प्रेस करके बूट का ऑप्शन ओपन करने का फंक्शन दिया गया है। तो देखिए इसमें अभी जो फॉलो मी हेडलैम्प्स है अभी नहीं दिखेंगे। साथ ही देखिए जो ये हेडलैम्प्स है ये आपको फुली एलईडी ऑफर किए गए। यहाँ पर आपको एलईडी के साथ प्रोजेक्टर दिए गए हैं, एक आपको नॉर्मल एलईडी सेटअप दिया गया है, कुछ ब्लिंकर आपको बहुत ही ज़्यादा शानदार फुल ऑन एलईडी में दिए गए हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। नीचे देखेंगे कॉर्नरिंग फंक्शन के साथ आपको एलईडी लैम्प्स दिए गए हैं, कुछ आपको सी शेप्ड डीआरएल ऑफर किए गए। साथ में ही यहाँ पर फ्रंट में पार्किंग सेंसर, एक आपको फ्रंट में कैमरा, जो कि इस सेगमेंट का मैं कहूँगा फर्स्ट सेगमेंट फीचर है। महिंद्रा का नया आपको ट्विन पीक लोगो ऑफर किया गया है और ये है महिंद्रा की अपनी नई ट्रेडिशनल ग्रिल और ये दिखती है गाड़ी कुछ फ्रंट से। अब इस गाड़ी का जो अभी कलर ऑप्शन आपके सामने है ये है नेपोली ब्लैक कलर ऑप्शन। बहुत ही ज़्यादा बोल्ड और मस्कुलर अपील इसको देता है गाड़ी को। इसमें और भी कई सारे कलर ऑप्शन है, सबकी वीडियो आएगी। सबसे पहले देखिए गाड़ी का फ्रंट का अप्रोच एंगल। तो अगर आप इस गाड़ी को ऑफ रोडिंग के लिए लेते हैं तो अच्छा अप्रोच एंगल आपको मिलेगा। इसमें आपको फ्रंट में कुछ silver coloured skid plate in offer की गई है, जो कि एक प्लास्टिक मटेरियल है, लेकिन क्वालिटी अच्छी दी गई है। साथ ही अगर आप इसके साइड की प्रोफाइल को देखेंगे तो साइड से गाड़ी बहुत लंबी दिखाई देती है। अगर आप अलॉयज़ की बात करेंगे तो अलॉय का डिज़ाइन अपनी बॉडी के साथ बहुत बढ़िया तरीके से कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। इसमें आपके पास दो ऑप्शन है अलॉयज़ में, अगर आप देखें तो। अगर आप मैनुअल लेंगे तो आपको 17 इंच का अलॉय मिलेगा, वहीं अगर आप ऑटोमेटिक लेते हो तो 18 इंच का अलॉय है, 255 60 सेक्शन रेडियल 18 का टायर है और ऐसे कुछ दिखाई देते हैं अलॉयस, काफ़ी फ्लोइंग, काफ़ी फ्लोटिक डिज़ाइन है, अच्छे दिख रहे हैं। कहीं ना कहीं टोयोटा फॉर्चूनर जिस तरीके की एक प्रीमियम अलॉय देती है, उसी सेगमेंट में उसी लीग के अलॉय दिए गए हैं, बहुत अल्टीमेट। और ये है इसकी साइड की प्रोफाइल। नीचे से देखेंगे तो इतना कुछ ग्राउंड क्लियरेंस है गाड़ी में, 187 मिलीमीटर का आपको लेडन ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। और आइए गाड़ी के पीछे से देखते हैं, तो यहाँ से भी आपको जो सबसे अच्छी चीज़ दिखेगी वो है इसकी Sunroof. तो ये देख सकते हैं इसकी Sunroof को, और पीछे का लुक कुछ ऐसा आता है। पीछे से गाड़ी काफ़ी ऊंची फील होती है, जिससे आपको अच्छा हेडरूम फील होगा। साथ ही जो कनेक्टेड फीचर इसमें मिलता है, आर डी नॉक्स की ब्रांडिंग है, पीछे के टेल लैंप्स कुछ ऐसे दिखाई देंगे। और फ्यूल टैंक की पोजीशन यहाँ की गई है, जैसे ही आप इसको अनलॉक करेंगे ये ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगा। ये पेट्रोल वेरिएंट आज हमारे साथ है, जो कि छः स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में ऑफर किया गया है। तो ये दिखती है गाड़ी कुछ पीछे से, और पीछे के अगर आप अलॉयज़ की देखेंगे तो वही सेम डिज़ाइन है, यहाँ से भी वही क्लैडिंग का पार्ट है। अब आइए चलते हैं इसके इंटीरियर्स में, वहाँ समझते क्या कुछ है। पीछे जो पार्किंग कैमरा है यहाँ प्लेस किया गया है, आपको वॉशर, वाइपर, डिफ्यूज़र सब कुछ दिया गया है। scorpio-N की नई ब्रैजिंग है जो कि ऐसी दिखती है। कुछ यहाँ पर थोड़ा एक्सटेंडेड पार्ट है जिसमें आपको सारा आपको जो एक क्रोम का एलिमेंट है वो दिखेगा। उसी के साथ रिक्वेस्ट पार्किंग सेंसर, नीचे आपको जो स्पेयर व्हील है उसको प्लेस किया गया है जिससे गाड़ी में अच्छा बूट स्पेस मिले। और जो सारे सस्पेंशन के एलिमेंट्स हैं वो आप देख सकते हैं। जो सस्पेंशन आपको दिए गए हैं ये आपको वाटलिंग सस्पेंशन मिलेंगे, जो कि फोर्ड एंडेवर में भी दिए जाते थे। कुछ ये गाड़ी का फोर बाई टू वाला ऑप्शन आपके सामने है, जो कि रियर व्हील ड्राइव वर्जन के साथ है। तो पीछे वाले एक्सल में जो आपने डिफरेंशियल देखा वो मिलेगा। इसमें आपको फोर बाई फोर का ऑप्शन भी मिलता है। अब जैसे इंजन ऑप्शंस की भी बात करेंगे तो two point two M Hawk diesel engine offer किया गया है। साथ ही आपको टू लीटर टर्बो पेट्रोल का भी ऑप्शन दिया गया है। दोनों ही फोर सिलेंडर इंजन है, छः स्पीड मैनुअल और छः स्पीड टॉर्क कन्वर्टर, दोनों ट्रांसमिशन ऑप्शन दिए गए हैं। गाड़ी का ये कुछ काफ़ी ऊंचा, काफ़ी खड़ी खड़ी गाड़ी आपको लगेगी, काफ़ी अपराइट स्टांस है इसका। जो रूफ रेल आपको मिलती है ये भी फुली फंक्शनल है, तो आप इसमें कंपनी फिटेड जो आप एक्सेसरी में इसका कैरियर है वो लगवा सकते हैं। और पीछे ये कुछ इसका स्पॉइलर का पार्ट है। अब आइए देखते हैं इसके इंटीरियर्स में क्या कुछ आपको ऑफर कर रही है महिंद्रा। एक रिक्वेस्ट बटन यहाँ है, तो ये आपको दिए गए हैं ऑल न्यू महिंद्रा एन के अंदर प्रीमियम इंटीरियर्स, बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट, काफ़ी शानदार लगेंगे आपको, ऐसे कुछ लगेंगे। जो इंटीरियर की पूरी थीम है वो भी डुअल टोन में है। देखेंगे ब्लैक शेड के साथ आपको रिच कॉफ़ी ब्लैक का टोन दिया गया है, बहुत ही अल्टीमेट। अगर आप डोर पैड की बात करें तो ये कुछ है इसके सारे डोर पैडिंग्स। यहाँ पर भी आपको कुछ सिल्वर एक्सेंट दिए गए हैं सारे, आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स, उसी के साथ ओ को फोल्ड और अनफोल्ड करने के लिए। और नीचे कुछ इतना स्पेस है, काफ़ी अच्छा स्पेसिंग दी गई है। अब ये इसका लग्जरी वाला वेरिएंट है जेड एट एल, तो इसमें आपको सोनी के द्वारा बारह स्पीकर का सिस्टम मिलेगा, जो कि आप यहाँ पर सारा प्लेसमेंट देखेंगे। एक सेंटर स्पीकर मिलेगा, 445 वाट की इसकी पूरी पावर आउटपुट है। और ये कुछ इसकी सारी सीटिंग देख सकते हैं। अब लग्जरी वेरिएंट में एक और अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर आपको पावर ड्राइवर सीट मिलेगी, तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल कर पाएंगे। इतना कुछ यहाँ स्पेसिंग दी गई है। ये इसका ऑटोमेटिक है तो डेड पेडल आप देख सकते हैं, बीच में ब्रेक और ये एक्सीलेटर।
फ्रंट में पार्किंग सेंसर आप यहाँ से ही देखेंगे और इंजन की भी बात कर लेते हैं एक बार, तो यहाँ पर है इनका टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, आपको दिखाता हूँ। बॉनेट का वेट काफ़ी अच्छा है, काफ़ी हैवी बॉनेट फील होगा। यहाँ पर फुल ऑन इंसुलेशन आपको दी गई है। अब ये इसका पेट्रोल वेरिएंट है तो ये इनका 200 bhp की पावर बनाता है, जो कि सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है, काफ़ी शानदार कहेंगे इसे। और 350 प्लस एन एम का मैक्सिमम टॉर्क है इसका। और यहाँ देखेंगे बहुत बढ़िया क्लियरेंस है। अब ये क्योंकि रियर व्हील ड्राइव ऑप्शन के साथ है तो इंजन को उसी अकॉर्डिंग माउंट किया जाता है। यहाँ पर बैटरी का प्लेसमेंट है और यहाँ पर इसका एयर इनटेक का पूरा सिस्टम मिलेगा। अब जैसे पुरानी वाली scorpio में आपको न्यूमेटिक स्टड आते थे, न्यूमेटिक, वो कुछ इसमें नहीं है। सब कुछ आपको नॉर्मल जैसी गाड़ियों में मिलता है वैसा ही दिया गया है। तो आइए बैठ के देखते हैं। एक यहाँ पर आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिलेगा, तो इसको ऑन करेंगे तो ऐसे आपको सारे के सारे जो एनिमेशंस है वो ये शो करता है। यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको जैसे आपकी थार है या फिर जो मैं कहूँ जैसे अलग इनकी गाड़ी है तो वैसा ही कुछ क्लस्टर मिलेगा। जो टायर का सारा आपको रोटेशन है वो भी ये शो करता है। और स्टीयरिंग का डिज़ाइन देखेंगे ऐसा कुछ है। यहाँ पर क्रूज़ कंट्रोल का सारे कमांड है, महिंद्रा का नया लोगो, डी कट स्टीयरिंग व्हील, सारे वॉल्यूम कंट्रोल्स, उसी के साथ वाइपर के सारे कंट्रोल है। यहाँ पर आपको सारे हेडलैम्प्स के कंट्रोल है। लाइट्स देखेंगे बहुत शानदार, बहुत अल्टीमेट, लाइट्स में कोई शिकायत नहीं है। अगर आप विंडशील्ड के एरिया की बात करें तो क्योंकि आप बहुत ऊंचा इस गाड़ी में बैठे होते हैं तो विंडशील्ड एरिया थोड़ा आपको ऊंचा से थोड़ा आपकी लेवल में लगेगा, बहुत ब्रॉड नहीं लगेगा, लेकिन विजिबिलिटी ठीक है इसमें। डोर थर्ड की बात करें तो यह है इसका डोर थर्ड, बहुत अल्टीमेट। साथ ही यहाँ पर देखिए ऑफ रोडिंग करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा सपोर्ट देने के लिए कुछ यहाँ पर इन्हें देने की कोशिश की गई है। गाड़ी में टोटल आपको छः स्पीकर, गाड़ी में टोटल आपको बारह स्पीकर मिलते हैं और छः एयरबैग मिलते हैं। नीचे देखेंगे इतना कुछ ग्लव बॉक्स में स्पेस है, कूलिंग का फंक्शन भी दिया गया है, उसी के साथ लाइटिंग का फंक्शन भी है। नई scorpio n की ब्रांडिंग मिलेगी और जो स्टिचिंग का पार्ट है बहुत ही ज़्यादा शानदार लग रहा है, अच्छी क्वालिटी दी गई है। जो प्लास्टिक मटेरियल है वो भी अच्छा है, बॉनेट पूरी तरीके से विजिबल है। अब मैं आपको इसके सारे कुछ कंट्रोल बताऊं तो यहाँ पर आपको सारा इंजन का टैकोमीटर ऑफर किया गया है। ये इसका स्पीडोमीटर है, कुछ यहाँ पर ये जो टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम है वो शो कर रहा है, साथ ही पावर एंड टॉर्क की फिगर आपको दिखा देगा। मतलब ये बेसिक है, मतलब जो आपको रिक्वायरमेंट है सब कुछ दी गई है। ये इनका नया आठ इंच की स्क्रीन है जिसका लेआउट कहीं ना कहीं आपको एल्ट्यूरस की याद दिलाएगा। बहुत ही अच्छे तरीके से इसको बनाया गया है। यहाँ पर कुछ आपको मेटेलिक फिनिशेस भी दी गई है, सिल्वर एक्सेंट्स भी दिए गए हैं, जो पियानो ब्लैक एलिमेंट्स है बहुत बढ़िया लग रहे हैं। इसके जो कंट्रोल है इसमें आपको आरडीएनऑक्स का सपोर्ट मिलता है, जिससे गाड़ी एक तरीके से कनेक्टेड कार वाले फीचर आपको देगी। इसकी वीडियो आपके लिए डिटेल्ड आएगी, समझेंगे आप क्या कुछ काम करेगा। होम में अगर आप जाएंगे तो ये इसका होम है, यहाँ पर नेविगेशन, एप्लीकेशन, ये बेसिक मतलब सब कुछ आपको दिए गए हैं। और यहाँ पर वॉल्यूम और ये एसी के सारे कंट्रोल है, फुली ऑटोमेटिक एसी है, डुअल जोन आपको एसी मिलेगा। इस साइड का अलग टेम्परेचर, को पैसेंजर का अलग टेम्परेचर आप कर सकते हैं। ये इसका सारा आपको ट्रांसमिशन का एक लीवर दिया गया क्योंकि ऑटोमेटिक है तो पार्क, रिवर्स, न्यूट्रल, ड्राइव और मैनुअल मोड दिए गए। प्लस माइनस आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। पैसेंजर साइड एयरबैग को भी आप अलग से बंद कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे हिल डिसेंट कंट्रोल ऑफर किया गया, ट्रैक्शन कंट्रोल को ऑफ करने के लिए, पार्किंग के लिए।
हैजार्ड लैम्प के लिए है, आपको आइडल स्टार्ट स्टॉप को बंद करना है कर सकते हैं। ये इसका 360 जो एक कैमरा है जो आपको फ्रंट का व्यू भी देगा, देखिए फ्रंट का व्यू पूरा दिखा रहा है। तो इसको आप यहाँ से टॉगल कर सकते हैं किस अकॉर्डिंग आपको कैसा कुछ चाहिए। तो मतलब अच्छा तरीके से इसको बनाया गया है, सॉफ्टवेयर का सारा खेल है बहुत बढ़िया तरीके से। और एक और चीज़ यहाँ पे दी गई है, सो उसके लिए यहाँ पे दिया गया है। आर्मरेस्ट की बात करेंगे तो आर्मरेस्ट के नीचे इतना कुछ स्पेस है। महिंद्रा ये रिकमेंड कर रहा है कि यहाँ पर आप अपनी चाबी रखिए और इसको बंद करेंगे। बहुत अच्छा सपोर्ट है इसमें, बढ़िया चौड़ा है, दो लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर इतना कुछ इनने कप होल्डर्स के लिए स्पेस है। एक आपको पार्किंग लीवर यहाँ मिलेगा। अब आइए Sunroof की ओर समझते हैं कितना कुछ Sunroof का सारा इसमें अपर्चर आपको मिलेगा। तो इसको आप ओपन करेंगे तो इतनी कुछ इसकी स्पीड है, काफ़ी साइलेंट है और इतना कुछ ही पीछे जाने वाला है। और इसको आपको अगर आगे लाना है, साइज़ इसका मतलब X U V seven double अगर आपको चाहिए प्रीमियम फ्रंट में तो वहाँ पानोरामिक Sunroof मिलती है। इसमें नॉर्मल Sunroof है लेकिन काम ये भी बखूबी कर रही है। बारह स्पीकर का सिस्टम सब कुछ दिया गया। अब आइए सेकंड रो सीट में समझते हैं और फिर देखेंगे थर्ड रो और सेकंड रो सीट्स के साथ क्या कुछ महिंद्रा ने आपको देने की कोशिश करी है। इन सीट्स को मैंने अभी पूरा पीछे किया हुआ है और इसको जल्दी से देखिए सेकंड रो सीट में तो ऐसी कुछ पूरी लेआउट है। पहले के scorpio में भी बहुत शानदार आपको सेकंड रो में स्पेस मिलता था, इसमें भी वही चीज़ है। लेकिन यहाँ पर हुआ यह है कि जो कुशनिंग है मटेरियल वो चेंज हो गया है, थोड़ा सा लेदरेट यूज़ किया गया जो कि ज़्यादा प्रीमियम लगता है। तो सीटें आपको ज़्यादा भरी भरी लगेगी, ज़्यादा कंफर्टेबल फील होगी। अब आगे वाली सीटों के मुकाबले जो सेकंड रो की सीट्स है ये थोड़ी सी ज़्यादा हाइट में है, जिससे आप थोड़ा ज़्यादा हाइट में बैठेंगे। और वही बात थर्ड रो में है, उसको भी देखेंगे अभी। और ऐसा कुछ पूरा यहाँ पर जो डोर पैनल में डिज़ाइन है, ये आपको सारा का सारा हार्ड प्लास्टिक है, लेकिन वही रिच कॉफ़ी फिनिश के साथ दिया गया। यहाँ पर आपको सॉफ्ट टच मटेरियल्स दिए गए, पियानो ब्लैक एलिमेंट्स हैं, सारे के सारे आपको सिल्वर एक्सेंट्स में ऑफर किए गए हैं। नीचे कुछ इतना स्पेस है, स्पीकर का प्लेसमेंट यहाँ किया गया है। अगर आप पूरा अपर्चर देखेंगे, डोर इतना कुछ ओपन होता है और इसमें बैठना चढ़ना उतरना बहुत आसान है। गाड़ी थोड़ी ऊंची है तो महिंद्रा ने यहाँ पर इसका सारा ध्यान रखा है। एक आपको कंपनी फिटेड फुट स्टेप मिलने वाला है। अब इन सीट्स को आप आगे पीछे नहीं स्लाइड कर पाएंगे, लेकिन देखते हैं कितना स्पेसिंग है। तो जब आप इसमें बैठेंगे तो आपको सिर झुका के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी कंफर्टेबली, काफ़ी अच्छी हाइट के साथ मैं हूँ, छः फीट मेरी हाइट है और बहुत अच्छी तरीके से आप हेडरूम मैनेज करते हुए यहाँ पर अपना सफ़र कर सकते हैं। अंदर देखिए कितने लोग इसमें आ सकते हैं, तो तीन लोग इसमें आसानी से आ सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा चौड़ी गाड़ी है ये। इसका फ्रंट का पूरा डैशबोर्ड का लेआउट है। गाड़ी में आपको सेकंड रो में एसी वेंट मिलेगा, तो जो सेकंड रो के पैसेंजर हैं उन्हें कोई शिकायत नहीं होगी यहाँ पर। वो इसके सारे ब्लोवर के कंट्रोल है। एक टाइप सी का यहाँ पर दिया गया है चार्जर पोर्ट। गाड़ी में टोटल आपको छः एयरबैग मिलता है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो ये कुछ रहा। बीच में एक आपको छोटी सी टनल मिलेगी, ज़्यादा दिक्कत नहीं करेगी। उसी तरीके से अगर आप इसको फोल्ड करना चाहते हैं तो उस साइड से आप ज़्यादा बढ़िया तरीके से एंट्री ले सकते हैं। एक नज़र मैंने आपको गाड़ी के रियर लुक को दिखाया था, तो यहाँ से एक नज़र और करिए तो ये है इसके रियर का लुक। रियर से काफ़ी टॉल बॉय स्टांस इसको दिया गया है, बहुत अल्टीमेट। इसको ओपन करते हैं तो ये है इसकी गाड़ी की जो मैं कहूँगा रियर सीटिंग कैपेसिटी। ये उसी के साथ उसको अभी हमने फोल्ड किया हुआ है, तो इतना कुछ यहाँ पर लगेज का एरिया आपके सामने आ जाता है। इसको हम ऐसे कर देंगे तो थर्ड रो को फोल्ड करेंगे। अभी ये गाड़ी केवल फाइव सीटर लेआउट में है क्योंकि एक सिक्स सीटर का भी ऑप्शन देती है। सिक्स सीटर में भी पीछे ऐसी रहेगा, बस बीच में आपको एडिशनल कैप्टन सीट्स मिल जाएंगी। और यहाँ से आप देखेंगे ये वाला जो पोर्शन है ये आपको थोड़ा सा कर्व किया गया है, क्योंकि अगर आप सफारी देख लीजिए या फिर scorpio देख लीजिए, इनमें बूट स्पेस थोड़ा लिमिटेड रहता है क्योंकि आगे की सीटों के लिए अच्छा लेग रूम इनने बनाया है। तो इसीलिए अगर आपको जब इमरजेंसी में ज़्यादा सामान ले जाना है तो आप इसको फोल्ड कर सकते हैं। यहाँ पर भी थोड़ा सा जो क्लैडिंग का पार्ट है वो है, एक ही एडिशनली दिया गया है और जिससे मैं कहूँगा एक पॉजिटिव फीडबैक है। अच्छा यहाँ पर आपको ईजी होता है इसको खोलना बंद करना। तो इन वाली सीट्स को भी आप पूरी तरीके से अगर फ्लैट डाउन करेंगे तो ये इतनी फ्लैट हो गई, इतना बूट आपको दे पाएंगी। तो ये है इसका एक्चुअल बूट स्पेस। इसमें थोड़ा कर्व दिया गया है तो थोड़ा सा अगर मोटा सामान भी है तो इसमें वो आ जाएगा। ये कुछ रहा। अब आइए जल्दी से एक बार थर्ड रो देख लेते हैं कितना प्रैक्टिकल है आपके लिए। तो अगर आपकी फैमिली में बच्चे हैं या फिर अभी आपको सातों सात पैसेंजर यूज़ करना है तो कितना कंफर्टेबल होगा देखते हैं। तो इसको सबसे पहले आपको यहाँ से पुल अप करना है और ये फुली तरीके से टम्बल हो जाएगी, जैसे कन्वेंशनली किसी भी सेवन सीटर कार में होता है उसी तरीके से दिया गया है। यहाँ पर भी जो फुट स्टेप है वो आपकी मदद करेगा। एक एडिशनल यहाँ पर क्लैडिंग का पार्ट दिया गया है जिससे आप और आसानी से इसमें चढ़ उतर सकते हैं। और ये रही इनकी थर्ड रो जो कि इतना कुछ स्पेसिंग देगी। यहाँ पर दो लोगों के लिए आपको हेडरेस्ट पूरा दिया गया है। यहाँ पर देखेंगे बीच में तीनों लोगों के लिए हेडरेस्ट दिया गया है, तो वो अच्छी बात है। तो टोटल एक्चुअली सेवन सीटर का पूरा तो फंक्शनैलिटी इसमें बनाई गई है। इन सीट्स को हम एक बार ऐसे अगर फोल्ड करेंगे तो यहाँ पर मैं आ गया हूँ scorpio-N की थर्ड रो में। यहाँ पर आप देखेंगे ना मेरी हाइट सिक्स फीट है, तो थोड़े अगर आप फुल साइज अडल्ट यहाँ पर आएंगे तो आपके घुटने इसमें टच होने वाले हैं। लेकिन in the case of emergency कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। वहीं अगर आप देखेंगे ना इसकी हाइट सेकंड रो के मुकाबले भी ज़्यादा है, तो आपको ऐसा फील नहीं होगा कि गाड़ी जब लोडेड है या फिर पीछे आपके बूट में भी सामान है तो गाड़ी ज़्यादा दब गई है या आपको अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, ऐसा नहीं है। सीट ऑलरेडी थोड़ी ऊंची है तो आप लेवल मेंटेन करके चलेंगे। तो ये कुछ रहा फ्रंट का पूरा डैशबोर्ड। लाइटिंग की पूरी व्यवस्था की गई है, पीछे भी स्पीकर का पूरा प्लेसमेंट दिया गया है। एक आपको क्वार्टर पैनल ग्लास यहाँ ऑफर करा है। तो ऐसी कुछ दिखाई देती गाड़ी। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसकी और ड्राइव रिव्यूज़ और ओनरशिप रिव्यूज़ बहुत जल्द आता हूँ। अभी तो इक्कीस तारीख को इसकी ऑटोमेटिक की प्राइसिंग आएगी, तब आप देखेंगे कि किस हिसाब से इसकी प्राइसिंग को ने बनाया गया। अगर आप यहीं से इसमें जाना चाहते हैं इसकी सेकंड रो से आगे, तो यहाँ से आप आ सकते हैं। तो बाहर निकलना भी कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इसका सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट यह है कि ये आपको ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ के साथ साथ एक प्रीमियम फ्रंट भी दे रही है। प्राइस भी काफ़ी कॉम्पिटिटिव है। तो अगर आप कहीं भी एक तरीके से ऐसी गाड़ी को ढूंढ रहे थे जहां पर आपको ऑफ रोडिंग भी हो जाए, फोर बाई फोर का ऑप्शन भी हो, पावरफुल ऑटोमेटिक इंजन भी मिले, पावरफुल मैनुअल इंजन हो, पेट्रोल डीजल सब कुछ हो, तो आपके पास ये बहुत बढ़िया ऑप्शन है। तो मिलता है ऐसी और नई वीडियोस के साथ। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अभी हमने बहुत ही ज़्यादा क्विक आपको अपडेट दिया है। अभी महिंद्रा ने थ्रू आउट द इंडिया इस गाड़ी को डीलरशिप से पहुंचाना शुरू कर दिया है, तो आप भी अपने नियरेस्ट महिंद्रा डीलरशिप पे जाइए। मैं भी आया था, एक्सपीरियंस आपसे शेयर करा है। मिलता है ऐसी और नई वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, गुड बाय।